इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Calpol 250 mg oral suspension यानी कि Calpol 250 syrup के बारे में। इस सिरप को हम बच्चे को कब दे सकते हैं, कब इसका यूज़ कर सकते हैं, कितनी डोज एक बार में हम दे सकते हैं और इसके Side-effects क्या-क्या हो सकते हैं, और साथ ही हम जानेंगे कि इसको देने के लिए क्या-क्या सावधानियां रखना ज़रूरी है। Calpol 250 syrup GlaxoSmithKline pharmaceuticals द्वारा बनाई जाती है और इसके 60 ml की बोतल आती है जिसकी एमआरपी अभी 45 रुपीज़ है। ये सिरप स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में आती है और अगर आपके बच्चे की एज एक साल से लेकर 10 साल के बीच में है या फिर आपके बच्चे का वज़न 10 किलो से लेकर 30 किलो के बीच में है तो आप ये सिरप अपने बच्चे को दे सकते हैं। एक साल से छोटे बच्चे के लिए ये सिरप नहीं है। एक साल से छोटे बच्चे को कालपोल ड्रॉप्स दी जाती है या फिर Calpol 120 mg syrup दी जाती है। इसके 5 ml में 250 mg paracetamol होता है और Paracetamol एक analgesic और antipyretic medicine है, यानी कि इस सिरप का यूज़ आप बच्चे को बुखार होने पर कर सकते हैं। अगर बच्चे को सिर दर्द हो रहा है, दांत में दर्द हो रहा है या फिर body pain हो रहा है तो भी आप ये सिरप बच्चे को दे सकते हैं। बच्चे के गले में दर्द है या फिर किसी चोट के कारण से दर्द है तो भी आप ये सिरप बच्चे को दे सकते हैं। सर्दी जुकाम में भी कई बार ये सिरप doctor द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है। इसके डोज़ की बात करें तो इस बोतल के ऊपर एक डोज़ का चार्ट बना हुआ आता है। इस चार्ट के अकॉर्डिंग आप अपने बच्चे को डोज़ दे सकते हैं, यानी कि अगर आपको अपने बच्चे का वज़न पता है तो आप इजीली अपने बच्चे के लिए डोज़ इसमें से देखकर दे सकते हैं, या फिर आप अपने doctor के द्वारा बताई गई डोज़ के हिसाब से भी आप ये सिरप दे सकते हैं। ये सिरप आप अपने बच्चे को सुबह शाम यानी दिन में दो बार दे सकते हैं। अगर आपके बच्चे को बार-बार बुखार आ रहा है तो 24 घंटे में आप ये सिरप 3 से 4 बार भी दे सकते हैं, लेकिन 4 बार से ज़्यादा ये सिरप आप अपने बच्चे को नहीं दें और दो डोज के बीच में मिनिमम 4 घंटे का गैप ज़रूर रखें। अगर आप बच्चे को ओवरडोज देते हैं तो बच्चे को पेट में दर्द हो सकता है, गैस हो सकती है, नोजिया या फिर उल्टी भी हो सकती है। तो ये थी पूरी जानकारी Calpol 250 mg syrup के बारे में। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मेडिसिन और स्वास्थ्य से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.